Semen का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Semen का मतलब होता है वीर्य या बीज, यानी कि semen is a fluid that is produced by male reproductive organs and contains sperm cells which are necessary for fertilization. यानी कि Semen जो है उस फ्लूइड को कहा जाता है जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स प्रोड्यूस करते हैं और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो एग्स होते हैं उनको फर्टिलाइज करने का काम करते हैं, क्योंकि Semen में जो है sperm cells होती हैं। फर्टिलाइजेशन को हिंदी में निषेचन कहा जाता है। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वीर्य का निर्माण पुरुष प्रजनन प्रणाली में होता है तो आप कह सकते हैं semen is produced in the male reproductive system. या अगर आप ये कहना चाहें कि वीर्य के भीतर शुक्राणु कोशिकाएं मानव प्रजनन के लिए आवश्यक हैं तो आप कह सकते हैं sperm cells within the semen are essential for human reproduction. यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।